हेलो गाइस, आज की वीडियो में हम देखेंगे ssc mts 2023 की एक्सपेक्टेड cut off. सो दोस्तों, मेरा भी एग्ज़ाम हुआ था 17 मई को, थर्ड शिफ्ट में हुआ था ssc mts का। मैं लास्ट में बताऊंगा कि मेरे कितने सही हुए हैं और पेपर की डिफ़िकल्टी कितनी है, अभी हम इसी वीडियो में जानेंगे। दोस्तों, हम जिस हिसाब से पेपर देके आए हैं उस हिसाब से हम बता रहे हैं कि आपको इंग्लिश थोड़ा मॉडरेट आ रही है और जीके जीएस सरल आ रही है। किसी किसी शिफ्ट में जीके जीएस हार्ड आ रही है। तो दोस्तों, यहाँ पर समझिएगा बात को हमारी, इंग्लिश अगर कठिन कर रहा तो जीके जीएस सरल कर दे रहा, अगर जीके जीएस सरल हो रही तो जीके जीएस अगर कठिन हो रहा तो इंग्लिश को सरल कर दे रहा। मतलब कि इसमें दो में एक सेक्शन कठिन कर रहा है, एक सरल कर रहा है। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों यहाँ पर बात समझिएगा लोग कितने अटैम्प्ट कर सकते हैं, कितनी cut off हो सकती है। दोस्तों मैंने 48 अटैम्प्ट किया था, मुझे लग रहा था ये ज़्यादा अटैम्प्ट है, मगर आ, मेरा माइनस होगा, इसमें ज़रूर होगा। दोस्तों अब बात समझिएगा, करंट अफेयर्स का मेरे शिफ्ट में एक ही क्वेश्चन पूछा गया था, तो वहाँ पर मुझे लगा कि जीके जीएस में तो ज़्यादा हमने अटैम्प्ट हमने करना ही था, क्योंकि स्टेटिक जीके ज़्यादा आया था। तो इसके बाद इंग्लिश में क्या हुआ था, इंग्लिश मेरी इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है तो मैंने 24 अटैम्प्ट किए, उसमें से एक ईडियम फ्रेज हमने स्किप कर दिया था। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार हमारा 48 अटैम्प्ट हुआ और हमारा जीके जीएस में 19 सही हो गया था और 5 गलत हो गया है। और इंग्लिश में तो पता नहीं, इंग्लिश का तो पता नहीं चलेगा, इंग्लिश तो जब answer key आएगी तभी पता चलेगा, क्योंकि जीके जीएस के क्वेश्चन याद हो जाते हैं। तो दोस्तों हमने इसे गूगल से आकर मिलाया था तो हमारे क्वेश्चन लगभग लगभग सही हैं। ठीक है दोस्तों, 19 क्वेश्चन सही हैं, 5 क्वेश्चन गलत हैं। अब दोस्तों हमारे 19 सही हो गए, जीके जीएस में तो 19 सही हो गए, इंग्लिश में अब 19 से ज़्यादा थोड़ी नहीं सही हो सकता, क्योंकि इंग्लिश का पेपर कठिन था। अब दोस्तों हम देखेंगे एक्सपेक्टेड cut off की बात करें। दोस्तों यहाँ पर देखिएगा बात को हमारी, अगर कोई स्टूडेंट है वो अगर ज़्यादा क्वेश्चन सही कर दे रहा तो इसका मतलब उसका सिलेक्शन होगा या नहीं, कम वाले का भी सिलेक्शन हो जाएगा। यहाँ पर डिपेंड करता है नॉर्मलाइजेशन के ऊपर। आपकी शिफ्ट हार्ड थी और उसमें आप, आपने अच्छा परफॉर्म किया है तो इसका मतलब आपका होगा, नहीं तो नहीं, ऐसे नहीं होगा। अगर पेपर कठिन था, आपने अच्छा स्कोर किया तो इसका मतलब आपका नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़ेंगे। अब बात समझिएगा दोस्तों, नॉर्मलाइजेशन यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि किसी किसी स्टूडेंट के मान लो बराबर नंबर सही करें, मगर जिसका पेपर कठिन था उसी के नॉर्मलाइजेशन में नंबर बढ़ेंगे, तो यहाँ नॉर्मलाइजेशन इंपॉर्टेंट है। तो मेरे हिसाब से लगता है जो 90 के ऊपर ही रहा स्कोर होना चाहिए, 90 के ऊपर तो रहा स्कोर होना, जहाँ पर हम कुछ उम्मीद कर सकते हैं कि हाँ हो सकता है, मगर 90 कम है तो मेरे हिसाब से 115 रहा स्कोर होना चाहिए। आपकी शिफ्ट कितनी भी सरल थी या कठिन, क्योंकि एक सौ पंद्रह के नीचे हम ज़्यादा उम्मीद कर सकते हैं कि हमारा हो सकता है। अगर 90 है तो हमारी उम्मीद लगभग ना के बराबर आ जाती है, तो अस्सी हो जाएगा तो हम उम्मीद ही नहीं कर सकते, अगले ही पेपर की तैयारी करो। मतलब कि 90 के ऊपर तो थोड़ी हम उम्मीद कर सकते हैं, मगर 115 पर हम थोड़ा बहुत ज़्यादा आशा कर सकते हैं कि हो सकता है नहीं हो सकता है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर जीके जीएस में लोग 20 सही कर दे रहे हैं और इंग्लिश में भी 20 सही है, तो इसका मतलब 40 क्वेश्चन सही हो जाए, तो इसका मतलब उसका स्कोर 120 आ जाएगा, तो उसका माइनस तो भी लगेगा, तो 115 हो जाए आ जाएगा माइनस करके, तो इतना तो बहुत है। अब 120 के ऊपर कोई नहीं सही कर सकता है, क्योंकि सीजीएल वाला स्टूडेंट भी नहीं सही करता है, क्योंकि जीके जीएस हार्ड आती है, इतने क्वेश्चन सरल थोड़ी नहीं आता कि भारत की राजधानी बताओ क्या है, क्वेश्चन तो कठिन थोड़ा भी बहुत पूछेगा ही, और वहाँ पर प्रेशर होता है एग्जाम का, तो इसलिए एग्जाम के प्रेशर की वजह से भी तो क्वेश्चन गलत होंगे नहीं होंगे। कुछ बहुत क्वेश्चन एग्जाम के प्रेशर की वजह से गलत हो जाते हैं, घर में मॉक टेस्ट में तो अच्छे आते हैं, मगर वहाँ जाकर तो सब गलत ही होता है ना। तो दोस्तों हमारे हिसाब से 115 नंबर रहा स्कोर होना चाहिए, या तो 110 नंबर 90 के नीचे आशा ही न करें आप, या तो, तो नॉर्मलाइजेशन पर डिपेंड करें, या तो बहुत ज़्यादा नॉर्मलाइजेशन मिल जाए तो शायद बन सकती है बात, नहीं तो हमें नहीं लगता है। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।